Hey guys welcome back to my channel मैं हूँ राज और आप देख रहे हैं fashion maker YouTube channel. So guys आज के इस video में मैं आपको दिखाऊंगा एक ballgown किस तरीके से कटिंग होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक स्कर्ट है, इसको हमने ballgown से कन्वर्ट करके एक स्कर्ट बनाया है और इसका लुक देख सकते हो ये किस तरीके से आ रहा है। और आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि इसको हम किस तरीके से कटिंग कर सकते हैं। ये ballgown को कटिंग करने का और भी बहुत सारा तरीका होता है, लेकिन मैं आपको इस video में बताऊंगा कि मैंने किस तरीके से इसको कटिंग करके बनाया है, उसका कटिंग मैं आपको आज दिखाने वाला हूं। सो video को पूरा एंड तक देखना, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। सो गाइज आप में से बहुत सारे लोग मेरा ऑनलाइन क्लासेस का वेट कर रहे थे, तो फाइनली मेरा ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो चुका है। अगर आपको मेरे साथ ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन होना है तो आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर अगर आप गूगल प्ले स्टोर में जाओगे और fashion maker टाइप करोगे तो मेरा एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा। तो उस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है और वहाँ से जाके आप मेरा क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो। सो डिस्क्रिप्शन में लिंक है fashion maker एप्लीकेशन का, उसको डाउनलोड कर लीजिए और अगर आपको ऑनलाइन क्लासेस में ज्वाइन होना है तो आप मेरे साथ ज्वाइन हो जाइए। सो गाइज चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं मिलता हूँ आपको वीडियो के एंड में। सो गाइज ये ballgown स्टाइल का कुछ भी अगर हम कटिंग कर रहे हैं उससे पहले हमको यहाँ पे हमारा जो मेज़रमेंट है उसको समझना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमारा जो लेंथ है वो है 40 इंच, यहाँ पे हमारा वेस्ट है 34 इंच और यहाँ पे जो हिप्स है वो है 38 इंच। तो ये हमारा मेज़रमेंट है, इसी मेज़रमेंट से अभी हम इसको कटिंग करेंगे। और यहाँ पे अगर आप देखोगे, जैसे कि मैंने आपको दिखाया है कि यहाँ पे हमने छः कली में बनाया है, एक दो तीन, ये तीन हमारा बैक कली है और यहाँ पे एक दो तीन ये हमारा फ्रंट कली है। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे हमने दो इंच का बेल्ट बनाया है, जो कि हमने यहाँ पे मार्क भी किया है। ओके, तो ये दो इंच का बेल्ट हमको देखना है और यहाँ पे हमको डिसाइड करना है कि हमको कितना कली में इसको बनाना है। तो यहाँ पे हमने छः कली में बनाया है, तीन आगे और तीन हमने पीछे लिया है, लेकिन यहाँ पे आप अपने हिसाब से ज़्यादा कली भी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आप कितना कली में आप बनाना चाहते हो। तो सपोज़ यहाँ पे मैं इसको बारह कली में बनाना चाहता हूँ, ओके, उसके हिसाब से हमको इसको कटिंग करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमको ये बारह कली में से एक कली का मेज़रमेंट हमको निकालना पड़ेगा। यहाँ पे हमको ये जो मेज़रमेंट है इसको कैलकुलेट करके एक कली का सबसे पहले हमको मेज़रमेंट निकालना पड़ेगा। ओके, और इससे पहले मैंने आपको एक फीस कट का कटिंग बताया था, उसमें मैंने आपको बताया था ये बेल्ट कटिंग के बारे में। यहाँ पे हमारा जो थर्टी फोर है, ये थर्टी फोर हमारा ये ऊपर वाला पार्ट है। ओके, ये वाला जो पार्ट है ये हमारा थर्टी फोर आएगा और ये वाला जो पार्ट होगा यहाँ पे हमको ज़्यादा लेना पड़ेगा। तो उस वीडियो को आप देख लीजिएगा, उस वीडियो पे मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि ये बेल्ट किस तरीके से कटिंग होता है। यहाँ पे हमारा 34 ये ऊपर के साइड पे होगा और ये नीचे का जो होगा वो हमको दो इंच एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा, मतलब हमारा जो वेस्ट हो जाएगा यहाँ पे दो इंच एक्स्ट्रा, तो हमारा जो वेस्ट हो जाएगा अभी वो हो जाएगा थर्टी सिक्स इंच। ओके, तो ये थर्टी सिक्स हमारा वेस्ट हो जाएगा और ये हमारा जो हिप्स है यहाँ पे हमको सिक्स इंच का लूजिंग ऐड करना पड़ेगा, जो हो जाएगा हमारा फोर्टी फोर इंच। ओके, तो यहाँ पे हमको सबसे पहले एक कली का जो है मेज़रमेंट निकालना पड़ेगा। तो ये थर्टी सिक्स है और हमको चाहिए बारह कली, तो इसको हम बारह से डिवाइड कर देंगे, जो कि हो जाएगा हमारा यहाँ पे थ्री इंच। तो ये थ्री इंच हमारा हो जाएगा वेस्ट एक कली का। तो यहाँ पे हमारा जो हिप्स है वो है फोर्टी फोर इंच, लेकिन यहाँ पे हमको हिप्स की अभी ज़रूरत नहीं है। ओके, तो यहाँ पे हमारा जो वेस्ट है वो है थ्री इंच और नीचे का जो भी घेरा आएगा वो अभी हम यहाँ पे ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले एक बड़ा सा पेपर ले लिया है, ये आप देख सकते हो। यहाँ पे आप कोई भी फैब्रिक पे अगर आप कटिंग कर रहे हो तो ये जो वीथ होगा, जो आपका फैब्रिक का वीथ होगा उसको आपको इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। और यहाँ पे आप जितना भी बड़ा आपको वीथ मिल रहा है वो सारे वीथ आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ये जो पैटर्न है यहाँ पे आपका सारा ये वीथ का ही कमाल है। यहाँ पे जितना बड़ा वीथ होगा उतना आपका जो लुक है वो अच्छे से बनेगा। तो सपोज़ यहाँ पे हमारा ये फैब्रिक है और इसको हमने दो फोल्ड में बिछाया है और यहाँ पे हमको इतना वीथ है, ये वीथ आपका कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक सीधा मार्क करेंगे इस तरीके से। ओके, तो यहाँ पे हमारा जो लेंथ है वो है फोर्टी इंच, तो ये फोर्टी हम यहाँ पे रखेंगे इस तरीके से। उसके बाद हम यहाँ पे आ जाएंगे ऊपर के साइड पे, ये देखिए, तो ये ऊपर के साइड पे हमने यहाँ पे मार्क कर दिया जो हमारा फोर्टी इंच पे है। ओके, और अभी हम यहाँ पे इस तरीके से इसको सीधा मार्क कर देंगे। और अभी हमको दो इंच का बेल्ट चाहिए तो हम यहाँ पे दो इंच माइनस करेंगे। ओके, उसके बाद हम यहाँ पे एक सीधा लाइन ड्रॉ करेंगे। ओके, तो ये हमने इस तरीके से फोल्ड करके रखा है, ये जो पेपर है इस तरीके से हमने फोल्ड करके रखा है। और अभी हमारा जो वेस्ट है वो है थ्री इंच का एक कली के लिए, तो यहाँ पे हम मार्क करेंगे थ्री इंच। यह हमारा फोल्डिंग में है तो हम यहाँ पे वन पॉइंट फाइव इंच पे मार्क करेंगे, जो कि खोलने के बाद हमारा थ्री इंच हो जाएगा। ओके, तो ये हमने थ्री इंच पे मार्क कर दिया है। और यहाँ पे हमारा जो हिप्स है, यहाँ पे हिप्स का मेजरमेंट हमको लेना नहीं पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे हम आ जाएंगे, जो हमारा वीथ है वो हम पूरा यूज़ करेंगे यहाँ तक। ओके, तो अभी हम ये मार्क से ये मार्क तक हम इस तरीके से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमको स्ट्रेट लेना है। तो इस तरीके से हम इसको मार्क कर देंगे। ये देखिए, यहाँ से हमने इसको पूरा स्ट्रेट मार्क कर दिया है। और अभी आप देखोगे ये जो वेस्ट लाइन है इसको हमने स्ट्रेट किया था, लेकिन अभी हमको इसको इस तरीके से राउंड लेना पड़ेगा। ये देखिए इस तरीके से, ये इस तरीके से राउंड लेना पड़ेगा और ये यहाँ पे इस तरीके से बनेगा। ओके, और अभी हम इसका जो नीचे का जो घेरा है उसको हम देखेंगे। तो ये देखिए, इसको अगर हम यहाँ से मेज़र टेप को रखेंगे तो ये हमारा आता है थर्टी एट इंच, जो कि हमारा दो इंच का बेल्ट हो जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पे ये जो साइड वाला पार्ट है उसको भी हम इस तरीके से थर्टी एट पे मार्क करेंगे। ये देखिए इस तरीके से। ओके, उसके बाद हम ये जो लाइन है इसको हम इस तरीके से यहाँ पे मिलाएंगे। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए।
ये देखिए, ये हमको यहाँ तक पूरा स्ट्रेट लेना है। उसके बाद हमको इस तरीके से इसको ऊपर के साइड पे शेप लेना है। ओके, ये देखिए, तो अभी मैं इसको कटिंग करता हूँ। तो ये देखिए, इसका जो कटिंग है वो हमको इस तरीके से करना है। ये जो राउंड वाला शेप है इसको हम इस तरीके से कटेंगे और अभी हम इसको इस तरीके से साइड का जो कट है उसको हम कर देंगे। यहाँ पे आपको जितना भी घेरा मिल रहा है वो सारे आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। और ये नीचे का जो लाइन है इसको भी हम इस तरीके से कट कर देंगे। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे ये हमारा एक कली है, इसको हमने फोल्ड करके कटिंग किया है। और जैसे ही हम इसको खोलेंगे तो यहाँ पे आप देखोगे तो एक कली हमारा इतना आएगा। ओके, और जैसे ही हम इसको इस तरीके से ज्वाइन करेंगे, ये देखिए ये एक कली हमारा इस तरीके से आएगा और ये स्टिचिंग के बाद भी आपको इस तरीके से दिखेगा। तो इसका स्टिचिंग करने का भी प्रोसेस है वो मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये इस तरीके से हमको इसका बारह कली कट करना है। ये बारह कली हमको कट करना है इस तरीके से। ये हमारा एक कली है। ओके, और अभी मैं आपको इसका बेल का कटिंग दिखाता हूँ। ये बेल कटिंग करने के लिए ये हमने एक पेपर लिया है और उसको हमने इस तरीके से फोल्ड कर दिया है। ओके, और ये फोल्डिंग वाले पार्ट से ये शेप पट्टी की मदद से हम इस तरीके से ये बेल्ट का शेप लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। ओके, और यहाँ पे हमारा जो वेस्ट है वो है थर्टी फोर इंच, तो थर्टी फोर हमको ये ऊपर वाले पार्ट को चाहिए। ओके, और ये थर्टी सिक्स हमने ये नीचे वाले पार्ट के लिए कटिंग किया है। तो यहाँ पे हमको चाहिए थर्टी फोर इंच। तो, तो थर्टी फोर को हमको फोर से डिवाइड करना है, क्योंकि यहाँ पे चार पार्ट में बेल्ट बनेगा। एक हो जाएगा हमारा आगे के लिए, एक हो जाएगा हमारा बैक के लिए। तो ये देखिए, ये थर्टी फोर को अगर हम फोर से डिवाइड करते हैं तो होता है हमारा एट पॉइंट फाइव इंच। तो ये एट पॉइंट फाइव हमने यहाँ पे रखा है और इस तरीके से हमने यहाँ पे मार्क कर दिया है। ये देखिए, ओके, तो यहाँ पे हमने एट पॉइंट फाइव इंच पे मार्क कर दिया है। और अभी हमने बेल्ट के लिए लिया है टू इंच, तो यहाँ पे हमने टू इंच पे मार्क करना है क्योंकि टू इंच का हमारा ब्रॉड रहेगा जो बेल्ट बनेगा। ओके, उसके बाद इसको हमको इस तरीके से शेप देना है। ये देखिए इस तरीके से। ओके, और नीचे के लिए हमने कट किया है थर्टी सिक्स इंच, तो थर्टी सिक्स को भी हमको फोर से डिवाइड करना है जो हमारा होता है नाइन इंच। ओके, तो ये नाइन इंच को हमको इस तरीके से रखना है और इस तरीके से हमको यहाँ पे मार्क कर देना है इस तरीके से। ओके, उसके बाद ये साइड को हमको इस तरीके से मार्क करना है, ये देखिए इस तरीके से। ओके, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे ये जो हमने ऊपर का पार्ट हमने लिया है, ये हमने लिया है एट पॉइंट फाइव इंच पे, जो हमारा हो जाता है थर्टी फोर इंच, और यहाँ पे हमने लिया है नाइन इंच पे, जो हमारा हो जाता है थर्टी सिक्स इंच। ओके, तो यहाँ पे हमको ये थर्टी फोर ऊपर के साइड पे चाहिए और थर्टी सिक्स हमको नीचे के साइड पे चाहिए। उसके बाद जैसे ही हम यहाँ पे ये सारे कली को ज्वाइन करेंगे इस तरीके से, ये हमारा कली इस तरीके से ज्वाइंट होगा। यहाँ पे हमको छः कली ज्वाइन कर देना है नीचे के साइड पे। उसके बाद जैसे ही हम बेल्ट को लगाएंगे तो यहाँ पे हमारा थर्टी फोर आ जाएगा और यहाँ पे हमको चाहिए थर्टी सिक्स। तो इस तरीके से इसका बेल्ट बनता है। तो ये बेल्ट को अभी हम कटिंग कर देते हैं। तो ये बेल्ट को आपको इस तरीके से अच्छे से शेप दे के इसको कटिंग करना है। ये देखिए, तो ये देखिए, ये इसका बेल्ट कटिंग हो जाता है। ये देखिए, ये हमारा एक फ्रंट के लिए हो जाएगा, एक हमारा बैक के लिए हो जाएगा और ये बेल्ट इसके ऊपर इस तरीके से जॉइंट होगा। ओके, तो ये आप देख सकते हो, ये हमारा एक कली है और ये हमारा एक बेल्ट है। Okay so guys, I hope आपने वीडियो को यहाँ तक देखा है और आपको समझ में आया है कि किस तरीके से हमने इसको कटिंग किया है। आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा और अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आप मेरे साथ ऑनलाइन क्लासेस में जुड़ना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा मेरा एप्लीकेशन का, आप वहाँ से जाके मेरा एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए और आप मेरे साथ जुड़ जाइए मेरे ऑनलाइन क्लासेस में। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर देना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना। सो गाइज, आज की इस वीडियो पे इतना ही। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.